दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं कि एक 2.5 मेगावाट का solar plant कितनी unit generate कर सकता है एक दिन में, जबकि धूप बिल्कुल ना निकली हो, जो सूरज है वो दिखाई भी नहीं दिया हो तो उस दिन ये प्लांट कितनी यूनिट को generate कर सकता है। तो वो हम आपको आज दिखाने वाले हैं। तो देखिए, ये 2.5 मेगावाट का solar plant है। तो चलिए देखते हैं कि ये एक दिन में कितनी यूनिट को generate कर सकता है जब धूप नहीं निकलती है। तो चलिए हम कंप्यूटर सिस्टम पे आपको बताते हैं इसकी यूनिट को निकालना कैसे निकाला जाता है। तो हम इसकी स्क्रीन रिकॉर्ड नहीं कर सकते, तो इसीलिए हमें इस प्रकार से इसकी वीडियो बनाना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पर जो मिनिमाइज़ में जो हमारी दो फाइल है, एक्सेल फाइल है, तो हमें उस फाइल को एक फ़ाइल को खोलना होगा। तो देखिए यहाँ पर जो फाइल है, यहाँ पर हमें डेट देखनी होगी। तो यो सेवनटीन दिसंबर था, उस दिन धूप बिल्कुल नहीं निकली थी, जो सूरज है वो दिखाई भी नहीं दिया था। तो उस दिन की हम डिटेल निकाल के देखते हैं। तो सबसे पहले हमें पीसीयू रिपोर्ट्स जो है वहाँ पर क्लिक करना होगा। तो वहाँ से जो unit जनरेशन है उसका डाटा निकल के आएगा। तो देखिए यहाँ से हमें जो डाटा है यहाँ पर मेगावाट आवर दिखाई दे रहा है। तो इसको सबसे नीचे हमें जाना होगा इसके लास्ट तक। तो हम स्क्रॉल करके इसके नीचे आएंगे और वहाँ से एक जो डाटा रहेगा इसका उसको कॉपी करना होगा हमें। तो देखिए यहाँ पर जो हम सबसे नीचे आ गए हैं यहाँ पर, और यहाँ पर जो सबसे नीचे जो डाटा आ रहा है उसका, तो उसको हमें कॉपी कर लेना होगा। तो हम इसको कॉपी कर लेंगे और कॉपी करने के बाद हम एक जो एक्सेल फाइल बनाते हैं जिसमें हर डेली जो जनरेशन है उसको रिकॉर्ड रखते हैं, तो वहाँ पर हमें इसको पेस्ट करना होगा। तो इसके लिए हमें मिनिमाइज़ में फिर से जाना होगा, जो दूसरी फाइल है उसको ओपन करेंगे। तो देखिए ये एक्सेल सीट है जो बना के रखते हैं हम, डेली जनरेशन को रिकॉर्ड करते हैं। तो यहाँ पर देखिए मीटर रीडिंग जो है मेगावाट आवर में, तो उसको जो सेवनटीन तारीख है उस डेट को हमें इसको पेस्ट कर देना होगा। तो चलिए इसको हम पेस्ट कर देते हैं। तो यहाँ पर इसको पेस्ट कर देना है वैल्यू पर। और इसके बाद जो है ये हमारे दो पीसीयू हैं, तो एक पीसीयू की यहाँ पर generate कर दी और दूसरे की भी हमें करनी है। तो देखिए जहाँ से हमने जो फाइल ओपन की थी, जहाँ से हमने कॉपी किया है डाटा, उसी के साइड में हम करेंगे तो यहाँ पर हमारा सबसे नीचे जो है वो पी सी यू टू की डाटा दिखाई देगा। तो इसको भी हमें कॉपी कर लेना होगा और इसको कॉपी करके हमें जहाँ पर हमने उस वाले डाटा को सेव किया है, पेस्ट किया है, वहीं पर हमें देखिए दूसरा जो पीसीयू है यहाँ पर मेगावाट आवर में जो रीडिंग है उसको यहाँ पर पेस्ट कर देना होगा। जैसे ही हम उस रीडिंग को पेस्ट करेंगे तो जो किलोवाट आवर में जो हमारी रीडिंग है, यूनिट है, वो निकल के आ जाएगी, क्योंकि इस सीट में फॉर्मूले लगा के रखते हैं तो जो हमारी मेगावाट से किलोवाट में जो यूनिट है वो निकल के आ जाती है एक दिन की। तो देखिए हमारी जो यूनिट है वो निकल के आ गई है, जो कि पाँच हज़ार दो सौ तेरासी यूनिट है। जिस दिन की जो धूप है वो बिल्कुल नहीं निकली थी, उस दिन बिल्कुल सूरज दिखाई नहीं दिया था, उस दिन इतनी unit generate की है इस प्लांट ने। तो चलिए अब हम आपको ग्राफ में दिखाते हैं कि किस प्रकार से जो जनरेशन होती है जब धूप नहीं रहती है, जो ग्राफ है वो किस प्रकार से होता है। तो देखिए जब धूप नहीं रहती है जो जो ग्राफ है वो इस प्रकार से होता है, कहीं अप हो जाता है, कहीं डाउन हो जाता है।
और लेकिन जब धूप रहती है तो जो ग्राफ है वो बराबर एक जगह से स्टार्ट होता है। तो जैसे जैसे धूप ज़्यादा होगी, जो रेडिएशन, सूर्य की जो रेडिएशन बढ़ेगी तो उस हिसाब से जो ग्राफ है वो बढ़ता जाएगा और जैसे दोपहर से शाम होना शुरू होगी तो जो ग्राफ है वो नीचे आना शुरू हो जाता है। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम आपको ये बताएँगे कि जिस दिन धूप बराबर रहती है, दिन भर धूप रहती है तो उस दिन ये 2.5 मेगावाट का solar plant है, कितनी यूनिट को generate कर सकता है। तो दोस्तों इसी प्रकार की वीडियो अगर आप देखते रहना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, solar plant से रिलेटेड किसी भी प्रकार की वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे हम कोई वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाए, क्योंकि हम solar plant से रिलेटेड वीडियो इस चैनल पर लाते रहते हैं जो आपके लिए बहुत काम आ सकती हैं।